आज की इस video के अंदर हम बात करने वाले हैं how many types of relay are use in ACB and their working. मतलब कि ACB के अंदर कितने टाइप्स की रिले होती है और उनका क्या काम होता है। तो दोस्तों यह सवाल इंटरव्यू में काफी ज्यादा पूछे जाने के चांस होते हैं, लेकिन इसका जो जवाब है वो भी काफी ज्यादा सिंपल है। तो हम बिना ज्यादा देख रहे इस छोटे से video में इस सवाल का जवाब जान लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने टोटल दो सवाल आते हैं। पहला आता है कि ACB के अंदर कितने टाइप्स की रिले होती है उनका नाम, और सेकंड सवाल आता है कि उन सभी रिले का क्या क्या काम होता है। सबसे पहले हम नेम के ऊपर आते हैं, कितने टाइप्स की रिले होती है। तो आपको क्लियर होना चाहिए कि ACB के अंदर मुख्य जो रिले होती है वो तीन टाइप्स की होती है। पहली है हमारी shunt relay, जिसे शंट coil के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा सेकंड रिले होती है यूवी रिले, और तीसरी टाइप की रिले होती है दोस्तों हमारी closing relay. अब ये तीनों रिले क्या है और इनका क्या क्या काम है उसे हम एक एक करके समझ लेते हैं। तो दोस्तों ये जो shunt relay होती है इसे शंट coil के नाम से भी जाना जाता है। और आपने कई बार MCCB जो हमारा मॉड्यूल के सर्किट ब्रेकर होता है उसके अंदर भी शंट coil को लगा हुआ देखा होगा। इसके अलावा दोस्तों आजकल कुछ एडवांस एमसीबी आ रही है उसके अंदर भी शंट coil लगी होती है। तो आखिरकार इन शंट coil का, shunt relay का क्या काम है? तो shunt relay का काम एक सिंपल सा होता है कि आप कभी इमरजेंसी के केस में इस ब्रेकर को या जिसमें भी शंट coil shunt relay लग रही है उसको आप दूर से ही बंद कर सको, दूर से ही ऑफ कर सको। आपने कई बार देखा है हमारे ब्रेकर के पास में इमरजेंसी बटन लगे होते हैं। इसके अलावा भी हमारी कंपनी होती है उस कंपनी के अंदर भी इमरजेंसी बटन लगा के रखते हैं। एक तो हमारा जो lt रूम होता है जिसके अंदर हमारे panel होते हैं उसके अंदर तो हम इमरजेंसी बटन लगाते हैं, साथ ही साथ हमारे प्लांट के अंदर जहाँ पे मशीनें लग रही है वहां पे भी हम इमरजेंसी बटन को लगाते हैं। तो वह जो इमरजेंसी बटन हम लगाते हैं ताकि कभी कोई दुर्घटना हो जाए तो हम हमारी इलेक्ट्रिसिटी को ऑफ कर दे, ACB को बंद कर दे। तो वह जो ACB को बंद करने का काम करती है एक्चुअल में वो हमारी shunt relay ही करती है। तो shunt relay का मेन काम क्या होता है वो अब आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में दोस्तों हम सेकंड टाइप की रिले पे आते हैं कि आखिरकार यूवी रिले क्या होती है। तो दोस्तों यूवी रिले को आपने कई बार आपकी इंडस्ट्री में यूवीआर के नाम से भी जाना होगा। आपने कई बार सुना होगा कि बोलते हैं कि यूवीआर हमारी ट्रिप हो रही है, तो वो यूवी रिले के बारे में बोलते हैं, क्योंकि यूवी की फुल फॉर्म क्या होती है, ये होती है हमारी under voltage relay. तो इसका काम क्या होता है वो इसके आपको नाम से भी क्लियर हो रहा है। इसका काम है दोस्तों हमारा जो ACB है इस ACB के अंदर कितने हमारे वोल्टेज आ रहे हैं उस वोल्टेज को यह यूवीआर सेंस करती है और हमने जितने पर सेट कर रखा है, जैसे हमने 80% वोल्टेज पे सेट कर रखा है तो 80% से जैसे ही कम वोल्टेज हो जाएंगे हमारी ये यूवीआर मतलब यूवी रिले हमारे ACB को ट्रिप कर देगी। तो दोस्तों ये यूवी रिले का होना ACB में जरूरी भी बहुत है, क्योंकि अगर गलती से वोल्टेज कम आ गए और हमारी ACB ट्रिप नहीं हुई, वो उस वोल्टेज को आगे भेजती रही, हमारे लोड के पास में भेजती रही, तो हमारे जो इक्विपमेंट है, जो हमारी जो हमारी machine है, मोटर है, वह सभी कम वोल्टेज पर ऑपरेट होने के कारण खराब हो सकती है। तो इसी चीज से प्रोटेक्शन के लिए ACB के अंदर यूवीआर under voltage relay को लगाया जाता है। इसके बाद में दोस्तों एक आखिरी रिले बची है कि आखिर closing relay क्या है। तो ये closing relay जो होती है दोस्तों, सबसे पहली चीज तो आपको ये ध्यान रखना है कि closing relay आपको सभी टाइप की ACB में देखने को नहीं मिलेगी। ACB जो होते हैं जनरली दो टाइप के होते हैं, एक होता है हमारा एमडीओ टाइप ACB और सेकंड होता है हमारा EDO type MCB. अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है कि एमडीओ क्या होता है, ईडीओ क्या होता है, तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं इसके ऊपर डिटेल में वीडियो बना दूंगा। अभी हम बात कर रहे हैं क्लोजिंग रिले के ऊपर। तो जो क्लोजिंग रिले होती है दोस्तों, ये आपको हमेशा सिर्फ ईडीओ टाइप के ही ACB में देखने को मिलेगी। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिरकार इस क्लोजिंग रिले का काम क्या है। तो दोस्तों क्लोजिंग रिले का काम होता है हमारे सर्किट ब्रेकर को रिमोटली ऑपरेट करना। जैसे कि आप सभी ने ऑलरेडी मोटर स्टार्टर ये सब चीजें देखी है, तो हम सभी क्या करते हैं, कई बार हमारे स्टार्टर को दूर से ऑपरेट कराते हैं, रिमोटली ऑपरेट कराते हैं। तो जिस तरीके से हमारे स्टार्टर को दूर से ऑपरेट कराते हैं, इसी तरीके से अगर हम हमारी ACB को रिमोटली ऑपरेट कराना चाहते हैं, दूर से ऑपरेट कराना चाहते हैं, मतलब कि इलेक्ट्रिकली ऑपरेट कराना चाहते हैं, तो वह जो काम हमारा करती है वह हमारी क्लोजिंग रिले करती है। आपने कई बार आपके ACB के पास में, ब्रेकर के पास में tnc switch जरूर देखा होगा, जिसकी फुल फॉर्म होती है ट्रिप न्यूट्रल क्लोज। तो ये tnc switch उसी ACB में आप लगा सकते हैं जिसमें हमारी क्लोजिंग रिले लगी हुई होगी। अगर आपकी ACB में क्लोजिंग रिले नहीं है तो उस केस में आपको मैनुअली ACB के पास में जाके बटन दबाकर ही ACB को ऑन करना पड़ेगा। तो सिंपल सा काम होता है हमारी क्लोजिंग रिले का कि हमारी ACB को इलेक्ट्रिकली ऑपरेट करना। इसके अलावा भी दोस्तों ACB के अंदर हमारे एक और टाइप की रिले होती है जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक रिले बोलते हैं। आपने कई सारी ACB में देखा होगा इस जगह एक रिले लगी होती है, वह जो रिले होती है उसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक रिले, या फिर आपने कई बार उसे माइक्रोलॉजिक कंट्रोलर के नाम से भी सुना होगा। तो वह जो माइक्रोलॉजिक कंट्रोलर होता है, जो इलेक्ट्रॉनिक रिले होती है, इसके भी कई सारे फंक्शन होते हैं। अगर आपको इसके ऊपर भी डिटेल वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा आखिरकार इसकी कैसे सेटिंग होती है, इसके क्या-क्या काम होते हैं, उसके ऊपर हम एक सेपरेट वीडियो में बात करेंगे। उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको ACB में कितने टाइप्स की रिले होती है और उनका क्या काम होता है वो पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी आपको कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिक, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो आप पसंद करते हैं, आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।